आप देख रहे हैं सत्भक्ति सागर जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के पावन सानिध्य में सत्संद प्रवचन का आनंद ले ध्यान पूर्वक सत्संद सुने एक दिन उडिसार में एक इंदर दमन नाम का राजा था वो बगवान श्री किरसन का पुजारी था परम भग था सौपन के अंदर श्री किरसन जी ने दरसन दिये और कहा कि इंदर दमन एक मंजिर बना दे और जगन नाथ नाम रख देना उसका और एक ध्यान रखना उसमें कोई मूर्ती ना हो उसमें कोई पाख़ड पूजा नहीं होनी चाहिए और उसके अंदर एक विपर छोड़ देना ब्राह्मन विद्वान और उसके अंदर श्रीमत भगुद गीता का पाठ करे सद्गरंतों का ही अधार बना कर वो ग्यान देता रहे कोई पाख़ड पूजा मत करना कोई मूर्ती स्थाफना मत करना और उन्होंने खुद जाकर सौपन में इंदर दमन को ले जाकर के वो सथान दिखाया जो समुदर के किनारे पहाड पे था थोड़ा सा पहाड़ी है कि यहां बनाना अब ऐसा कहा कर स्री करसंदी चले गए इंदर दमन सुबह उठा उसकी खुशी का ठिकाना नहीं अपनी पतनी से कहा कि मुझे आज सौपन में परमात्मा दिखाई दिये थे सारी कहानी बताई और कहा भगवान ने कहा कि एक मंदिर बना दे और वो सथान भी दिखाया मेरे को कि यहां बना दे जगनात नाम रख देना उसमें मूरती नहीं होनी चाहिए पाख़ण पूजा नहीं होनी चाहिए कोई वीपर छोड़ देना वो कथा सुनाया करेगा अब उसकी पतनी बड़ी धार्मिक ची वह बड़ी खुसी हुई क्यों हो हो हमारे तो भाग जाएगे अब फिर भगवान ने कहा जिया तिरे पास सारा संपन है सारा धन है बहुत पैसा है और कर दे शुरू तो इंदर दमन ने बहुत से कारीगर गुलाए उनसे नकसा त्यार करवाया और जाके कहा कि यहाँ वगवान पहुंचे वहाँ पर गुमते फिरते और बताया कि यहाँ बताया था यह सथान मंदिर बना दे अब कारीगरों ने तो दर्दी नीमजियों की चो और मंदिर बना के त्यार कर दिया अब जो ही मंदिर बन चुका अगले दिन पूजा करने थी, उसी दिन समुंदरी तुफान उठा, बहुत भेंकर, जैसे साइकलोन कहते हैं, ये कई बार आता है, उड़िस्टा के अंदर तो बहुत तभाही मचा देता है, ढा देता है तो मंजले मंदलों को मकानों को, ऐसा तुफान उठा, चौरिस फोट ओंचा, बहुत सपीड का, ऐसे घुमता हुआ, और मंद्र को खतम कर दिया, ना मों निसान मतंया दिया, दूसरी बार फिर बनाया, दूसरी बार भी ऐसे ही खो गया, ऐसी सती थी माती, तीसरी बार फिर बनाया, ऐसी ही उच्ट Ambaur, पिर बनाया, क्योंख आदेत था बगवा क्या देश काम पालन नहीं करा कहने का भाव ये है कि खजाने का कोस भी खतम हो गया और चार पांस बार मंदर ने ये समुदर ने ऐसी ही घटना कर दी राजा वड़ा चिंती तुए कि वगवान ने एक सेवा जी थी मैं वो नीच करनी पा रहा दुश्ट दुर भागया है मेरा कि मुद दिखाऊंगा वगवान को उसके गोलोक में जाक है उसकी पतनी करने लगी कि चंता ना करे मेरे पास मेरे गयाने रुख्यों कि इतने मैं क्या करूंगी आप इतनी चंता करे और भगवान के दिये हैं इन से करते तो उसने सोरे गयाने गया बेच कह और फिर सरू किय अब जो ही वो बनाने मंदर बन रहा था इतने में गोरखनाथ जी आगे क्योंकि पैचान तो उसको सके नहीं पर मात्मान कभीर जी ने बताया क्यों गोरखनाथ थे एक सिद पुरुष पुरुष थे राजा से कहा कि राजा इतना बड़िया मंदर बना रहे हो राजा ने कहा कि बगवान ने सौपन में मुझे मना किया था कि सौपन तो सौपन ही होता है हमारी आज़े इसका पालन करो लाला कर ली राजा डर गया वह को देखा यह कोई दुरासीस ना देदे साथ हूँ तो राजा ने कहा जी जैसे आपकी इच्छा और कहा चंदन की लकडी से बनवाना कि अच्छा जी अब कारीगर खोजे अब मूर्ती बना कर त्यार करें चार होते होते बिलकुल त्यार हो जा मूर्ती आजसे विखर जा सारी तूट जा टुकडे टुकडे हो जाते दो तीन बार ऐसे की ऐसे टुकड़े टुकड़े होगी राजा बहुत चंतित हुए कि उदर वो सिद्ध पुरुस है यदि ये मूर्ती नहीं बनवाई तो इन्हों कहगा तो पहले नाटे था और तेरी नीद में खोट है मुझे शराप देवागा राजा कि नीद रहा होगी उदर से मंदर की चंता उदर से ये मूर्ती नहीं बन रही है अब परमात्माये एक कारीगर का रूप बना के वर्द कारीगर जैसा नर्सी के पास आय थे और वहाँ एक वर्द कारीगर वर्द से आयू दिखा रहे हो जैसे लीदा करें और कहा राजन मैं बड़ा अनुभवी कारीगर हूँ और मैंने बहुत से ऐसी लकड तंदन का बहुत बड़ा मास्टर हूँ और मैंने सुना है कि यह मूर्दियां बन नहीं पारी मैं मूर्दी बना दूँगा राजा नबड़ी ख्षी हुई कैनो भवी वेक्टी दिख़े है और मेरी साइद बात बनेगी कहा जी ठीक है बनाओ अभी बंगा देता हूँ तंदन की लकडियां कहने लगा मुझे एक कमरे में बंद कर दो जब तक मैं यह मूर्दी ना बन जाओं मैं बाहर नहीं निकलूँगा वैसे नहीं बनेगी यह मूर्दीया और अब बनने के बाद मैं अपने आप आ जाओंगा अस्तिन तामत करना और तुम बीच में मुझे डिस्टरब ना करना डिस्टरब करोगे तो मूर्दी जोंकी तो जितनी बन चुकी होंगी उतनी रह जाएंगी राजान बोला जी ठीक है जैसे आपको उसका बोजन पानी अंदर रखवा दिया सारा अब वो नाथ जी आगया कमरे में बगवान ने बैठे चार पांस दिन होगे तीन चार दिन होगे थे उसने राजा से पूछा कि क्या मूर्दी बनाई राजा ने कहा जी हम बहुत ट्राई कर रहे हैं देखो बहुत सी मूर्दी बनाई ये कारीगर बैठे थे वो भी पुला रखे थे बुला लिए ये बना रहे थे ये तूट जाती है देखो बगवान कितनी नाथ जी कितनी लकड़ी खराब होगी है तो अब कैसे चलेगी बनवा नहीं हो अवस्या बनवा नहीं है अग्जी बनवा रहा हूं एक कारीगर है बहुत अनु भवी और वह बना रहा है मूर्दी तो नास जीन का मुझे दिखाओ पहले बनने के बाद उसमें कोई डिफेक्ट होगा भी तो जल्दी मंदिर त्यार होने वाला है फिर रखनी पड़ेगी कोई डिफेक्ट होगा तो मैं ठीक करवाओंगा ऐसे ऐसी वैसी मूर्थी थोड़े रखने दोगा तो उन्होंने बता जी कारीगर ने कहा कि जब तक मैं मूर्थी नहीं बनेगी मैं बाहर नहीं आओंगा और बीच में तुमने मुझे छेड़ दिया तो मूर्थी वही की वही रह जाएंगी नास जी कहने गया ऐसी कोई बात है खुल ओ दरौजे को अब कटा कट करें कारीगर दरौजा खोलो कारीगर दरौजा खोलो नहीं खोला तो उन्हों सोचा नास जी ने कहा कि हो सकता है वो डाज़ भी मर गया हो तुम अच्छे हाथ विकती हो दरौजा तोड़ दो दरौजा तोड़े दिया वहां कारीगर था ही नी वह मूरती जितनी बन गी थी उनके हाथ हाथ बनाने रह रहे थे वह नो के नो रहे गे तिन्वा के वह टूंड अर पैर के पंजे वह तिन्वा नो हाथ टूंड नो के नो कारीगर था नहीं अब अब राजा के ने लगा जी और बताओ ब क्या करूं तो अन्य कारीगरों ने बताद ज़ा जा इसका ऐसे भी लगा जी ना सारे टूट जाएंगे ना सुजी अथ यह से गया रख दो नो की नो मूरति नो जा वसे रख दो अब वो मूरतीनों की नो दर्याखी है ठाके अब क्या हुआ कि वो मंदिर बन का त्यार हो गया और उदर से हम उसने मंदिर बनाने से आथ खड़े कर लिए सिरिंडर कर जिया था राजाने तब उसकी राणी ने कहा कि ऐसे करो मेरे गहने ले लो इससे बनवा लो कहने लगा गहने लेकर भी बनवा दूँगा पर यूसर मुंदर बता नहीं कुंड़ से जनम का दूसमन है मेरा यह बढ़ते ही आले है उपर तो सौपने में बगवान दिखाई दिये श्री किरसंजी ने श्री किरसंजी दिखाई दिये उससे पहले प्रमात्मा आये स्वेम एक वर्द रूप बनाके वर्द अवस्था में बड़े रिसी उमर के साधुसंत का रूप बनाके हाथ में माला और छड़ी ले रहे हाथ में और आके कहन लगे राजन क्यों चिंतित हो आप राजा ने बताया कि महरादी ऐसे ऐसे मंदर बगवान दिखे थे सब्रमेशी के रसंदी उन्होंने मुझे आदेश दिया था कि मंदर बना दे इस अथान पर समुंदर के पास बनाना जहां गेरा समुंदर हो और मैंने उनके आगए यार नुसार मंदर बनवा लियार समंदर पता निके दूसमनी बरत रहा है मेरे साथ तभी तोड़ देता है तीन चार पांच छे बार बना लिया मैंने मेरा तक कोस भी खत्म हो गया है अब कैसे बनाओ मातमा प्रमातमा ने कहा कि मैं इस समंदर को रोकूंगा अब ये नहीं आ क्या था एक दोब गटना हो जा आदमी उसी में दिक्कत में बहुत चिंतिद हो जाता है तो सोपने में स्री किर्शन दिखाई दिए या खेल सारे मालिक के ही थे आप पर बना किर्शन रू बनाया और कहा कि इंदर दमन जो मातमा तुझे कल मिला था व्रद इसकी सक्ती का को कोई वार पार नहीं है आप इसको खोज कर इसके सरणों प्रार्थना करना और यह समुंदर रोक देगा आप इसकी बात पर विश्वास करना अब इंदर दमन सुथता उठते अपनी पतनी से सुब उठते कहा अपनी पतनी से कैसे ऐसे श्री कर्शन जी दिखाई दिये थे एक महातमा कल दरबार माया था और वो बता के गया था कि में वहां रहता हूं लेकर सेनी को बॉडली गार्ड़ों को अपनी पतनी को साथ लेकर देखा है? ओ तूं बैठे वो तो इंफ़र करर रहे थैं महाला ले रहा था एक लिला कर रहे थे जरनों में मत्त्या टेक्या औ उटकर आता है उस किनारे पर, समुदर के किनारे पर एक चौरा बना दे, मैं बज़न करूंगा बगोवान का, वह तलील लाके रहे थे, बगवान का तो मंदर टूटन लाकि रहा, वह बगवान नना बचा पा रहे, जिसको हम बगवान मानते थे, तो पुर्मात्मा बढ़ेड ठीक है जब उतरात रास के पत्थर बड़ा बना दिया जब उतरा चाराज बोलती है उसको और वहां पुर्मात्मा बैठ गे माड़ा लेकर एक वह समरणी ऐसे समरणी होती है ये ईक आथुट सारा लेकर बैठ जायते है उसको फावडीसी बोलने हैं उसको वो साथ में लेकर बैठे के ने मंदर बनके त्यार हो गया कती और मुर्ति उदर से मालक ने बनाए दी थी वा समुंदर एक दम उठा चालिस फुट उचा और तुफान का रूप धारन किया और परमात्मा ने ऐसे कर दिया अब जहां वो था समुंदर वही रुख गया इतना वेग से आ रहा था वो पानी ऐसा रुख गया जैसे पहाड बन जाता है ना निच्च जाव ना उपर ना आग्गे न सरक है वही खड़ा हुआ इस जल सरोथ का एक देवता है उसका नाम समुदर है वैसे वरण नाम है वरण के अंतरगत एक समुदर नाम का अन्य एसिस्टेंट है तो समुदर आएगा वहाँ पर विपर रूप धारन करके और कहा वगवन मुझे जाने दे आगे यानि जलने दे मेरे जल को जो मैंने आगया दी है इसको जो मैंने आगया दी है इसको जाने दो जल को आगे पर मातमा ने कहा क्या करेगा तूँ आगे जाकर कि इस मंदिर को तोड़ूँगा पर मातमा बोले कि ये ऐसा वैसा मंदिर नहीं है इसमें कोई पूजा पाख़ट पूजा नहीं चलेगी इसकी अंदर कथा करा करेंगे भगवान की और को ऐसा वैसा मंदिर नहीं है जिसमें किसी को बर्मित किया जाता हो और एक भवन है भगवान का यह कथा होती है इसको मत तोड़ तू मंदिर को तोड़ा नहीं करते तो वो कहने लगया नहीं मैं आवस्य तोड़ूँगा प्रमात्मा बोले जा फिर तोड़ दे जा तोड़ कहने लगया मैं आपकी सक्ती के सामने मैं निसक्रिये हो गया हूँ आप से अरज करता हूँ आप हट जाव रस्ते से अक नहीं, अब नहीं हट सकता, मैंने वतन दे रखा है, तो क्यों तोड़ता है इसको, तेरे क्या दुस्मनी है तेरी इसके मंदर के साथ, तब समुदर ने कहा कि जब ये स्री किरसन, ये जगनाथ, सिरी राम रूप में था, इसने मेरी बेजती करी थी, इसने मुझे ड्रा ध तोड़ नहीं सकता, तेरी महिमत आता तोड़ दे, फिर कहने लगा जी मुझे, कोई विकलब बताओ, मेरी इज्जत रह जा, कहने लगे, जा कि उसकी दौरका को डुबोले, ओ खाली पड़ा है, और यहां आस पास भी नहीं आ जाना, एक मिल दूर भाग जा यहां से, तेरी खेर नहीं, अगर फिर भी तो दूबारा इदर आ गया था, आज परमान है, जगनात के मंदर को दास देख रहा है था, सिर्फ कुछ बगतों को साथ लेकि यह देखने के लिए कि वास्त लुक्ता है क्या, वहां पर कबीर पंथियों द्वारा सुरक्षित, वो चौरा सथान वो सबूत्रा भी है, वहां एक अच्छा मकान सा बना रखा है, उसको पर एक मंदर सा बना रखा है, यादगार बनाए रखने के लिए, और उन्हों ने भी यही कता सुनाई, कि यहां बैठकर भगवान स्री कभीर परमेशवर्दी ने समुदर रोका था, मंदर वहां से अपना अत्माओं यह कता हैं, अमने जो रियल ग्यान था सुना नहीं था, और इन अमारे धर्म गुर्वों अमारे को लोग वे दंद कता सुना रहा की थी, या मूरख बना रहा रहे थी, अम रंग दिये उस जुठे रंग में, अब सच्य अग्यान को सुनते सुनते हमारी दियाना मन कई बार वगाउद करता है, फड़कता है, लेकिन कहां तक फड़केगा, आखिर में टेकना पड़ेगा इस मन को, क्योंकि अग्यान से यह उस रंगा था, तो ग्यान इसके अंदर अब समा जाएगा, तो यह अपने आप सेट होगा करता है, तक तक दो रचराई थीचे और वगार प्यान सेय यह जाएगा झालम होगा थीचे दो बते हमास करता है अध्याने अब कारता है